जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel defence champion में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप सभी स्टूडेंट्स के लिए कि इंडियन Airforce agniveer भर्ती का जो पहला बैच है जीरो वन दो हज़ार बाईस, जिसकी ज्वाइनिंग कल से स्टार्ट हो रही है। 25 दिसंबर से आपकी ज्वाइनिंग है वो स्टार्ट हो रही है। तो 25 दिसंबर से सभी कैंडिडेट्स है अपने ज्वाइनिंग सेंटर पर जाएंगे, जो कि एटीएस बेलगावी पर है। एटीएस बेलगावी ट्रेनिंग सेंटर पर जाएंगे, वहां पर आपको पहुंच जाना है सही समय पर। जो आपका रिपोर्टिंग टाइम दिया गया है उस टाइम पर आपको पहुंचना है और सभी डॉक्यूमेंट्स जो भी है आपके सही तरीके से घर से तैयार करवा के सही समय पर पहुंचे और अपना जो भी सामान वहां से मांगा गया है उन्होंने जिस तरीके से क्या-क्या सामान है, पैकिंग क्या करना चाहिए घर से, तो क्या लेकर जाना है, वो संपूर्ण डिटेल्स पहले से हमने प्रोवाइड करवा रखी है, जो कि हमारे सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उनके द्वारा। तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको इन्फॉर्मेशन है वो शेयर करने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपको बधाई देना चाहूंगा जिन भी स्टूडेंट्स का जो भर्ती है आपकी agniveer का जो पहला बैच है जीरो वन दो हज़ार बाईस, जिसके अंदर आपका सिलेक्शन हुआ है, तो डिफेंस चैंपियन यूट्यूब परिवार की ओर से और संपूर्ण टीम की ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आप बिल्कुल आगे तरक्की करें और ज्वाइनिंग है सही सलामत करें अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत परेशानी आपको ईश्वर ना देगी। आपने joining instruction है वो पढ़ लिए होंगे, आपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स तैयार करवाने थे वो करवा लिए होंगे और क्या-क्या लेके जाना एक बार रिवीजन जरूर कर लेना, क्योंकि सब चीजों का वहां ले जाना जरूरी है। इस बार कुछ प्रोसेस है वो आपकी चेंज हुई है, तो यहाँ पर आपको जानना जरूरी है डॉक्यूमेंट सही तरीके से आपने तैयार करवाए हैं या नहीं करवाए हैं वो भी आपको जानना जरूरी है। तो चलिए मैं आपको बारीकी से ए टू जेड जानकारी प्रोवाइड करवाऊंगा, फिर भी आपकी कोई गलती हो गई तो सुधार लेना वहां से आप। अभी आपके पास वक्त है और सही तरीके से सभी डॉक्यूमेंट्स का तैयार करवाना बहुत ही जरूरी है। तो आप सभी कैंडिडेट्स ने आप जो अपना जो इनरोलमेंट लिस्ट है यानी फाइनल जो मेरिट लिस्ट में, फाइनल मेरिट लिस्ट में अपना नाम देख लिया होगा और ज्वाइनिंग लेटर भी डाउनलोड कर लिया होगा। इस बार जो प्रोसेस है वो कुछ अलग है, यानी पहले जो प्रोसेस होती थी इंडियन Airforce में वैसी प्रोसेस नहीं है। यहाँ पर जो आपका ज्वाइनिंग लेटर डाउनलोड करने का प्रोसेस भी काफी बड़ा है, तो उसको आपने फिलअप करके आराम से लगभग कैंडिडेट्स ने डाउनलोड कर लिया। किसी के दिक्कत आई थी तो मैंने उसका सोल्यूशन भी आपको प्रोवाइड करवाया था, क्योंकि उसमें आपकी जो बायो डिटेल्स है वो कंप्लीट अच्छे तरीके से इनपुट करने के बाद में ही आपका इस बार जो ज्वाइनिंग लेटर है वो डाउनलोड हुआ है। अब आपका medical भी काफी कैंडिडेट्स के क्या होता है कि ज्वाइनिंग टाइम में डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ आपका सामान होगा, घर से क्या क्या लेके जाना है, उसके बाद में medical की बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आती है कि medical में क्या क्या चेकअप है वो होने वाला है। इस बार आपकी डायरेक्ट ज्वाइनिंग कहां पर है, एटीएस बेलगावी में है, ना कि आपके एयरमैन सिलेक्शन सेंटर पर इस बार ज्वाइनिंग नहीं है, आपको डायरेक्ट ट्रेनिंग सेंटर पर जाना है। तो ट्रेनिंग सेंटर में वहां पर आपको पहुंचना है सही समय पर। यदि आपका साढ़े छह ए एम रिपोर्टिंग है, साढ़े पांच बजे है, सात बजे है, जो भी एक्स वाई जेड जो भी टाइमिंग है उससे एक घंटे पहले पहुंच जाना। और आप वहां पर बेलगावी पहुंच रहे हो बाई ट्रेन, बाई जो भी एरोप्लेन या बस से, तो आप कम से कम एक दिन पहले पहुंचने की कोशिश कीजिएगा। यानी कल आपकी ज्वाइनिंग है यानी 25 को है तो 24 को आप लगभग दोपहर तक पहुंच जाइए। इतनी दूरी से जब आप रास्ता तय करोगे, या लगभग मोस्टली कैंडिडेट्स बहुत ज्यादा दूर दूर से जाएंगे तो उनको दिक्कत परेशानी होती है, थकान हो जाती है। तो आप सही समय पर पहुंचकर वहां पर पहुंच जाइए, मेरा यही सजेशन है। और जो इन्फॉर्मेशन होगी मैं आपको और प्रोवाइड करवाऊंगा अच्छे से बारीकी। तो देखिए दोस्तों, आपका यहाँ पर ज्वाइनिंग इंस्ट्रक्शन है वो दिए गए हैं। agniveer वायु जीरो वन दो हज़ार बाईस ये आपका कोर्स है जो कि एयरमैन ट्रेनिंग स्कूल एटीएस जो है बेलगावी के अंदर होने वाला है। इंट्रोडक्शन यहाँ पर आपको दे रखा है, क्या है इंट्रोडक्शन दे रखा है, इसको आप पढ़ लेना, ज्यादा समय मैं वेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि कीमती समय है। और उसके बाद में और डेली का जो रूटीन है ट्रेनिंग का वो देख सकते हैं आप, यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन है वो दे रखी है। मीडियम इंस्ट्रक्शन है ये भी आप पढ़ लेना। और उसके बाद में डेली रूटीन का ऑप्शन है यहाँ पर, जो कि सुबह पांच बजे आपका स्टार्ट हो जाएगा, उसके बाद में रात्रि दस बजे तक ये शेड्यूल है वो चलेगा। उसके अंदर जो सब कुछ आपका होगा डेली रूटीन में क्या क्या है, जो कि आपका फिजिकली एक्टिविटीज हो जाएंगी, क्लासेज हो जाएंगी, ट्रेनिंग हो जाएगी, तो सब कुछ ट्रेनिंग में यही होगा। रनिंग, सिटअप, पुशअप, ठीक है, चिनअप्स और जो रोप क्लाइंबिंग है, तो सब चीजें आपको कराई जाएंगी ट्रेनिंग के अंदर। पांच से छह किलोमीटर आपकी दौड़ भी होगी, तो हर चीजें हैं टाइम टू टाइम है वो होती रहेंगी, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। फिजिकल का परफॉर्मेंस अच्छा होना चाहिए, साथ में आपका टेस्ट में भी रिकॉर्ड अच्छा होना चाहिए। आपको पढ़ाई करना बहुत ही वहां पर जरूरी है। यहाँ की जो फैसिलिटीज है उसके बारे में यहाँ पर इंफॉर्मेशन है आपको दे रखा है, पढ़ लेना, मे भी आपने पढ़ लिया होगा। तो दोस्तों आपको वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट है आपसे मांगा जा रहा है, कोविड नाइनटीन का वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, यानी आपने फर्स्ट डोज सेकंड डोज जो भी ली है वो आपके पास होना चाहिए, या प्रिकॉशन जो डोज है आपने ली है तो उसका सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। पर्सनल सेफ्टी रिक्वायरमेंट मांगा गया है, तो ये चीजें आप ले जाना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सेविंग बैंक अकाउंट आपका होना चाहिए, क्या होना चाहिए, सेविंग बैंक अकाउंट होना चाहिए जो कि एसबीआई के अंदर है तो बहुत ही अच्छी बात है। यदि इसके अलावा किसी बैंक में है तो यहां पर जो बैंक के नाम है वो आपको दिए गए हैं, वो भी मैं आपको बता दूंगा यहां पर। लेकिन लोकल जो है यानी छोटा अकाउंट, स्मॉल अकाउंट है वो नहीं होना चाहिए, सेविंग अकाउंट होना चाहिए। यदि सेविंग है तो उसको सैलरी में भी कन्वर्ट किया जा सकता है, यदि नहीं हो आपके पास कोई अकाउंट नहीं है तो वहां पर ओपन भी कर दिया जाएगा। यहां पर आपके पास बैंक स्टेटमेंट होना चाहिए, फर्स्ट पेज ऑफ पासबुक यानी पासबुक का पहला पेज होना चाहिए, और चेकबुक भी होनी चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए। यदि बैंक अकाउंट नहीं है तो भी डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होगी, यदि है तो ये चीजें आपको जरूरत वहां पर पड़ेगी सैलरी अकाउंट के लिए। यहां पर आपको इंफॉर्मेशन दे रखा है, एसबीआई बैंक है तो चलेगा, आईसीआईसीआई बैंक है तो भी चलेगा, एक्सिस बैंक चलेगा, एचडीएफसी बैंक चलेगा, बैंक ऑफ बड़ौदा भी चलेगा और पीएनबी बैंक भी चलेगा। इन बैंक में यदि आपका अकाउंट है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपका अकाउंट है वो चलेगा, बिल्कुल आपको बेनिफिट है वो मिलने वाला है। उसके बाद में आपको पर्सनल किट जो आपका रिक्वायरमेंट है वो आपको डेली रूटीन का है वो आपके पास होना चाहिए, जिसमें कि सेविंग ब्रश हो गया, बाथिंग सोप, टूथपेस्ट, ठीक है, टूथब्रश, ये आपकी जो चीजें हैं उसमें जरूरत होंगी वो आपको लेकर जानी है।
सबसे इंपॉर्टेंट बात है आपके डॉक्यूमेंट की। क्या है आपके डॉक्यूमेंट्स की इंपॉर्टेंट बात है, जो कि टेंथ की मार्कशीट और ट्वेल्थ की मार्कशीट जो कि ओरिजिनल होनी चाहिए। इसके साथ साथ आप जितने भी डॉक्यूमेंट्स लेकर जा रहे हैं उन सभी डॉक्यूमेंट्स की आपके पास कम से कम 20-20 फोटोकॉपीज होनी चाहिए। कितनी? 20 फोटोकॉपीज होनी चाहिए। हालाँकि इतनी मांगी नहीं गई है, लेकिन आपके पास होगी तो अच्छी बात है, कोई दिक्कत परेशानी वहाँ पर आपको ट्रेनिंग सेंटर पर बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। पासिंग सर्टिफिकेट हो गया, यानी किसी किसी जो बोर्ड में क्या होता है, पासिंग सर्टिफिकेट अलग से आता है, मार्कशीट है वो अलग से आता है। यदि आपका ऐसा सीन है तो दोनों लेकर जाना है, उसकी फोटोकॉपीज भी लेके जाना है। तो बच्चे ये ध्यान में रखना है अच्छे तरीके से आपको कि गलती मत कर देना इन चीजों में। ओरिजिनल मार्कशीट होनी चाहिए टेंथ और ट्वेल्थ की। उसके साथ साथ आपकी फाइव फोटोकॉपीज मांगी गई है, हालाँकि मैंने आपको बहुत ज्यादा बताई है, लेकिन आपके पास होना चाहिए। ये जो है आपका इंफॉर्मेशन दे रखा है, ये अपडेट है, चेक कर लेना। पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए, आधार कार्ड जो आपका आइडेंटिफिकेशन के लिए, ठीक है, आइडेंटिफाई करने के लिए आपका एक जो है आईडी कार्ड होना चाहिए। पैन कार्ड आपके पास जरूरी है और इसके अलावा आधार कार्ड भी होना जरूरी है। इसके साथ साथ आपके पास यदि ड्राइविंग लाइसेंस है या फिर आपके पास वोटर आईडी कार्ड है तो वो भी आप लेकर है वो जा सकते हैं। और ड्राइविंग लाइसेंस है वो आपका चाहे लर्निंग का हो या हैवी का हो, सब चलेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं होगा। कीपैड हो चाहे आपका फिर जो कि टच वाला फोन हो, तो वो दोनों ही अलाउ नहीं है, याद रखना। ये देखिएगा, पर्सनल सेल फोन या स्मार्टफोन is strictly है, यदि आप लेकर जा रहे हैं तो आपका फोन वहाँ पर जमा हो जाएगा। और how to reach airman training school Belagavi में आप पहुँच सकते हैं, इंफॉर्मेशन दे रखा है बाई एयर, बाई ट्रेन और बाई बस। तो यहाँ पर इंफॉर्मेशन है, आप जिस भी माध्यम से जा रहे हैं वहाँ पर आप पहुँच सकते हैं। है स्टील बॉक्स, यानी आपके पास स्टील का एक बॉक्स होना चाहिए। इंग्लिश डिक्शनरी मांगा गया है, ऑक्सफोर्ड की हो। इलेक्ट्रिकल टॉर्च है, एक टॉर्च होनी चाहिए। क्लॉथ्स हैंगर, यानी कपड़े टांगने के लिए जो हैंगर होता है घर में यूज करते हैं। प्लास्टिक बकेट और प्लास्टिक मग, बैग या जो आपका जो भी आपके पास है वो लेके जाना। प्लास्टिक बोतल है वो होना चाहिए। और गुड क्वालिटी का एक जूता, जो मतलब एक जोड़ी जूते हैं वो आपके पास होने चाहिए दौड़ने के लिए। फिजिकल जो, अ, फिजिकली एक्टिविटीज होंगी उनमें वो काम आए। यहाँ पर जो दिया गया है आपको, जो आइटम आपको नहीं लेकर जाना है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है वो बिल्कुल भी लेकर नहीं जाना है, याद रखना। में आप शादीशुदा नहीं होने चाहिए, उसके लिए आपको सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। और चार साल तक आप है वो शादी नहीं कर सकते ट्रेनिंग के दौरान, ये बात आपको विशेष तरीके से ध्यान में रखना है। यहाँ पर आप पोस्टल एड्रेस है वो इंफॉर्मेशन आपको दे रखा है कम्युनिकेशन के अंदर, जो कि कहाँ पर है, basic training institute, airman training school Sambra और आपका यहाँ पर बेलगावी, ओके, कर्नाटका के अंदर है, तो याद रखिएगा बेलगावी ट्रेनिंग सेंटर का एड्रेस यहाँ पर है और आपको वेबसाइट पर भी मिल जाएगा।
और इंक्वायरी करने के लिए आपको नंबर दे रखे हैं, तो यहाँ पर इन नंबर पर आप इंक्वायरी है वो कर सकते हैं। उसके बाद में आपका आता है सबसे पहले कोविड 19 का जो फॉर्म है वो आपको फिलअप करके लेके जाना है। सेल्फ डिक्लेरेशन आपको खुद को ही भरना है, यानी खुद के द्वारा, इसमें कुछ भी नहीं है ज्यादा, तो आपको ध्यान में रखना है। रोल नंबर आपके इनपुट करने हैं, नेम, स्ट्रीम क्या है, साइंस यानी अदर देन साइंस, डीओबी क्या है, डेट ऑफ बर्थ, आपकी एज और आपका लिंग यानी मेल एंड फीमेल। इस भर्ती में तो only for only male candidates हैं, आगे आने वाली भर्ती में मेल एंड फीमेल दोनों हो जाएंगे। मोबाइल नंबर फर्स्ट और सेकंड आप एक अपना खुद का और दूसरा घर वालों का यूज कर सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट स्टेट जहां से आप यात्रा कर रहे हैं और कहां तक आपने यात्रा की है, फर्स्ट डोज लगा या नहीं लगा, सेकंड और प्रिकॉशन जो डोज है वो भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन देना है। डेट कौन सी है, कहाँ किस डेट को लगा था और कौन से स्थान पर लगा था, ये इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर इनपुट करनी है। उसके बाद में ये जो चीजें हैं उसमें कोई दिक्कत नहीं, कोई सिम्टम्स आप में आ रहे हैं, फीवर, कफ, कोल्ड, गले में कोई जो तरीके का प्रॉब्लम है या फिर कोई पेन हो रहा है तो आप इसमें जो है इनपुट करेंगे, वरना कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसमें जो है डिटेल्स फिलअप कर देना और उसके बाद में आपको यहाँ पर अपना जो है स्थान लिख देना, डेट, टाइम और उसके बाद में सिग्नेचर ऑफ इंडिविजुअल, यहाँ पर आप अपने सिग्नेचर कर सकते हैं। उसके बाद में सिग्नेचर ऑफ पेरेंट्स, अपने गार्जियन की सिग्नेचर है वो यहाँ पर करने होंगे लास्ट वाले में। उसके साथ साथ क्या दिक्कत है कि मेन कैंडिडेट्स और स्टैंड बाई कैंडिडेट्स हैं, तो स्टैंड बाई वाले कैंडिडेट्स उनको बहुत परेशानी हो रही है क्योंकि उनका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, उनके दिमाग में ये विचार जरूर आ रहा होगा, काफी बार आता है। और लास्ट टाइम में यानी लगभग 3 से 4 साल के जो सेशन में मैंने देखा तो उसमें क्या यही रहता है कि मोस्टली हो भी जाती है स्टैंड बाई क्लियर होती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सभी कैंडिडेट्स की स्टैंड बाई क्लियर हो जाती है। वो इन्हीं कैंडिडेट्स पे डिपेंड होगा कि इनमें से कितने कैंडिडेट्स हैं वो ज्वाइनिंग लेते हैं या वहां पर medical में आउट हो जाते हैं या किसी कारण ज्वाइन नहीं कर पाते, तो यहीं से स्थिति क्लियर होगी। यदि वैकेंसी ज्यादा है और कम जो कंप्लीट नहीं हो पाती है तो आप स्टैंड बाई वाले कैंडिडेट्स को ले लिया जाएगा। अब इतने स्टैंड बाई कैंडिडेट्स हैं तो उनमें से पता नहीं सभी का होगा या नहीं होगा, लेकिन संयम और धैर्य बनाए रखें, मैं भी ईश्वर करे आपकी स्टैंड बाई बिल्कुल क्लियर हो। यहाँ पर आप जो इंस्ट्रक्शन है वो देख सकते हैं जो कि आपको दिए गए हैं। एक बार फिर से मैं बता देना चाहता हूं, मार्कशीट होगी टेंथ ट्वेल्थ की, और आपका यदि पासिंग सर्टिफिकेट अलग से है तो वो भी आपको लेकर जाना है बच्चे, ठीक है। उसके बाद में आपका S O A F P form में जो S O A F P वाला फॉर्म है, यदि किसी के पिता है वो इंडियन Airforce में है तो ये फॉर्म आपको फिलअप करना होगा। एनसीसी का सर्टिफिकेट है तो लेकर जाना है, और आप करेक्टर सर्टिफिकेट बनवाएंगे जो कि गैजेट ऑफिसर होना चाहिए, पंचायत ऑफिसर से बना सकते हैं, प्रिंसिपल से, स्कूल से, जहां से आपने पढ़ा है लास्ट टाइम में, कॉलेज से, एक साल से पुराना, एक साल से पहले यानी आप पढ़े हैं तो वहां पर नहीं चलेगा। और 6 मंथ पहले यदि करेक्टर सर्टिफिकेट बन चुका है, जिस डेट को आप ज्वाइनिंग कर रहे हैं तो उससे पहले का बिल्कुल नहीं चलेगा, तो नया सर्टिफिकेट आपको बनवा लेना है। आप या तो बीडीओ से बना सकते हैं या गैजेट ऑफिसर में बहुत सारे ऑफिसर आते हैं तो गैजेट ऑफिसर आप सर्च कर लेना, यदि नहीं समझ में आ रहा तो मैं बता दूंगा आपको, लेकिन इतना समय नहीं होगा आपके पास। उसके बाद में आपके पास जो यहां पर मांगे गए हैं, ठीक है, valid address proof with 3 सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज ये जो आपकी मांगी गई है एड्रेस के लिए, तो आप वो दे सकते हैं, कोई भी एक एड्रेस की एड्रेस के तौर पर यूज कर सकते हैं, मूल निवास हो, आधार कार्ड हो या फिर और वोटर आईडी को भी यूज कर सकते हैं। 25 अनअटेस्टेड फोटोकॉपीज है वो आपकी मांगी गई है खुद, ओनली फॉर ओनली कैंडिडेट्स इतना होना चाहिए। पासपोर्ट साइज में जो बैकग्राउंड है वो आप व्हाइट रख सकते हैं, ब्लू रख सकते हैं, लेकिन होना चाहिए आपकी सिंगल आपकी होनी चाहिए पासपोर्ट साइज में यहाँ पर। और उसके बाद में आपकी जो है 10 फोटोकॉपी मांगी गई है यहाँ पर गार्जियन की तीन बाई दो में ज्वाइंट फोटो, यानी इस टाइप की फोटो होगी आपकी तीन बाई दो, ठीक है। उसमें यहाँ पर यानी साथ में ही होंगे, एक साइड आपके फादर, एक साइड आपकी माताजी, दोनों ही साथ में होंगे। तीन बाई दो की उसको बोल देना, वो ऑटोमेटिक फोटोग्राफर है वो निकाल देगा तीन बाई दो जॉइंट फोटो, ठीक है। तीन बाई दो ये सेंटीमीटर में दिया हुआ है, लेकिन पासपोर्ट जो साइज होता है उसके अलावा जो आपका जॉइंट फोटो होता है उसका भी साइज होता है एक फिक्स में, तो उसके हिसाब से निकाल देगा। तो आपकी फोटो मांगी गई है ट्वेंटी फाइव, लेकिन आपके पास कम से कम पचास फोटो आप निकलवा लेना, कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद में एटीन ईयर से यदि आप कम है आपकी एज, तो आपको कंसेंट लेटर है वो फिलअप करना होगा। और एनओसी सर्टिफिकेट है जो कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट है, उसकी कोई जरूरत नहीं है आपको। उसके बाद में आपको अपने जो हाउस की डिटेल है, हाउस नेम, पुलिस स्टेशन, आपका नियर बाई पुलिस स्टेशन है वो कौन सा है, उसके बाद में आपका एरिया कौन सा है, टाउन, विलेज, डिस्ट्रिक्ट, ये तो आपको मे भी सभी चीजें इंफॉर्मेशन होगी। पोस्ट ऑफिस हो गया, टेलीफोन ऑफिस हो गया, स्टेट कौन सा, ये तो सब चीजें पता है। पिन कोड इंपॉर्टेंट है, आपका जो पिन कोड कौन सा लगता है वो याद करके जाना, देख लेना। उसके बाद में नियरेस्ट जो रेलवे स्टेशन है, पुलिस स्टेशन है, ये हो गया, और कितनी दूरी पर रेलवे स्टेशन है, तो ये चीजें वहां पर आपसे पूछी जाएंगी। अप्रोक्स बता देना या गूगल से सर्च कर लेना जिसको इंफॉर्मेशन नहीं हो तो। उसके बाद में आपका जो एक खाली लिफाफा, एक की बजाय आप दो खाली लिफाफे ले जाना, उसके ऊपर कोई भी आपको स्टाम्प है या टिकट है वो बिल्कुल नहीं चिपकाना है, वो आपको खाली ही लेकर जाना है। उसके बाद में आपकी ईमेल आईडी होनी चाहिए और सभी डॉक्यूमेंट्स है वो आपको देने होंगे। ये चीजें आपको ध्यान में आ गई होंगी बातें। फोटोकॉपीज जो कि PAN card, driving licence, election ID यानी वोटर आईडी, आधार कार्ड, ये चीजें भी आपको आपके पास होनी चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये जो ईमेल यानी one A S C, three A S C, seven A S C, eleven A S C, five A S C, ten A S C, twelve A S C, ये ईमेल दी हुई है। यहाँ पर आपने यदि डिटेल्स भेजी है तो भी अच्छी बात है, अपने जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं पी फाइव वगैरह जो भी इंफॉर्मेशन थी भेज दी है तो भी अच्छी है, नहीं भेजा तो, तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसके बाद में लिखा हुआ है आपके पास ग्रीन कार्ड है वो भी लेकर जाना है। ट्वेंटी फोर वीक की ट्रेनिंग लिखा हुआ है, लगभग आपकी जो ट्रेनिंग है साढ़े सात महीने में कंप्लीट हो जाएगी। जो मैं आपको इंफॉर्मेशन है वो दे देता हूं, साढ़े सात महीने के अंदर आपकी ट्रेनिंग हो जाएगी, लगभग सात महीने या साढ़े सात महीने में आपकी कंप्लीट ट्रेनिंग है वो हो जाएगी। उसके बाद में आप जो भी आपकी जनरल ड्यूटी होगी वो आपसे करवाई जाएगी। तो यहाँ पर जो इस बार जो आपका एटीएस बेलगावी में है, वहां पर क्या हुआ है, काफी जो आपकी जो बनी हुई है वहां पर पहले से स्क्वाड्रन, तो उनका जो नाम है वो चेंज कर दिया गया कुछ का, तो आपको उनसे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन साढ़े सात महीने में आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी। ये इन्फॉर्मेशन मैं पहले ही आपको दे देता हूँ। यहाँ से 24 वीक तो लिखा हुआ है, लेकिन इसके साथ साथ इसमें कंप्लीट हो जाएगी, इससे सेम ही ज्यादा अंतर आपको देखने को नहीं मिलेगा। डेली जो रूल है वो आपको सब कुछ फॉलो करना होगा। यहाँ पर इंफॉर्मेशन है वो आपको दे रखी है। आपका certificate of declaration and undertaking for social media, ये आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस बार। यहाँ पर आपका नेम, रोल नंबर, उसके बाद में यहाँ पर आपका ठीक है जो डिटेल्स सन ऑफ या डॉटर ऑफ आपको डालना है, ये चीजें आपको ध्यान में रखना है। यदि आपने कोई सोशल मीडिया अकाउंट बना रखा है, Instagram, Twitter, WhatsApp, Telegram, Facebook, कहीं पर भी, तो आपको इसकी इंफॉर्मेशन देनी होगी। यहाँ पर अलग-अलग कॉलम में लिखकर बताना होगा कि यूजर नेम क्या है क्या नहीं है, क्योंकि यहाँ से बहुत ज्यादा फ्रॉड होते हैं या कुछ गलत ऐसी घटनाएं घटित हो जाती है या फिर आपको डाटा लीक कर देते हैं तो आप पर कार्रवाई की जा सकती है। तो ये पूरी तरीके से बैन है, यदि है तो उस पर कोई ऐसी चीजें शेयर मत करना। उसके बाद में बी पॉइंट में ये लिखा हुआ है सोशल मीडिया का है, तो ये चीजें आपको देनी होगी। इंफॉर्मेशन किसको जानते हैं किसको नहीं जानते हैं, थोड़ी बहुत आपको इंफॉर्मेशन यहाँ पर देनी होगी। इसी तरीके से आगे और इंफॉर्मेशन हो जाता है, क्योंकि 15 जुलाई 2020 को एक नई पॉलिसी आई है इंडियन Airforce की, वो आपको जानना जरूरी है। यदि आपने कभी विदेश में यात्रा की है तो आप इसके बारे में इंफॉर्मेशन देंगे। यहाँ पर आपका name, roll number, signature of candidates, place और डेट आपको जो इनपुट करना होगा, विटनेस सिग्नेचर भी करना होगा। यहाँ पर जो है ऑफिशियल ऑफिसर की जो है सील यानी मोहर लगने वाली है, उसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। ये जो कंसेंट फॉर्म है वो ओनली फॉर ओनली जिसकी एज 18 वर्ष से कम है उसी को फिलअप करना है। Paste a recent colour passport size facing, तो आपकी जो पासपोर्ट साइज आप बनवा रहे हैं फोटो वो तीन महीने से पुरानी नहीं होनी चाहिए सभी कैंडिडेट्स की। यहाँ पर आपका नेम जो कि कैपिटल में, फादर या मदर उस पर क्लिक कर देना, डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद में इसमें वर्ड्स में लिखनी है, Airforce के रोल नंबर लिखने हैं, उसके बाद में जो आपके फादर या मदर का जो भी गार्जियन है उसका रेफरेंस वन में नोट यानी नोट वन में यहाँ पर दिया हुआ है डिटेल्स जो कि क्या है यहाँ पर लिखना है नोट वन के अंदर, और नोट टू के अंदर है आपका किसी और का विटनेस की जरूरत होगी, नेचर होगा, नेम इन कैपिटल ब्लॉक्स, और यहाँ पर जो आपका क्या है relation with the candidates, candidates के साथ क्या रिलेशन है, और एड्रेस और मोबाइल नंबर भी आप लिखवा लेना। ये तो हो गया गार्जियन का। उसके बाद में डेट आपको डाल देनी है। सेकंड जो स्टेटमेंट बाय विटनेस, दूसरा जो रेफरेंस नंबर नोट टू लिखा हुआ है उसमें क्या करना है कि आपको, आपको कोई जानता हो या नहीं जानता हो वो भी आपको इसमें इंफॉर्मेशन देनी होगी। तो उसकी जो है यहाँ पर डिटेल्स है वो, अ, फिलअप करवानी है, उसका पद क्या है, ठीक है, उसका जो एड्रेस हो गया, उसकी जो मोहर है वो भी आपको लगवानी होगी। तो आप फर्स्ट गेजेट ऑफिसर से आप करवा सकते हैं ये चीजें, डेट उसमें लगवा लेना, सील यहाँ पर आपको लगवानी है, याद रखना। उसके बाद में जो सर्टिफिकेट है मैरिटल स्टेटस agniveer वायु, यानी आप विवाहित है या अविवाहित, उसके लिए आपको अनमेरिड सर्टिफिकेट इसको आप बोल सकते हैं एक तरीके से। तो आपका नेम, रोल नंबर आ जाएगा, उसके बाद में आपका क्या जो पिताजी का नाम है जो उसको है ना क्लियर करना होगा, ठीक है। अच्छे तरीके से इसके अंदर जो डिटेल्स है वो आपको देनी होगी, सन या डॉटर ऑफ श्री, और उसके बाद में सर्टिफाई किया है जो डेट ऑफ आपको इनरोलमेंट के अंदर जो डेट आई है उस दिन तक किसी भी प्रकार से यानी शादी वगैरह नहीं की है, इसके बारे में इंफॉर्मेशन देना है। Place, date, name, roll number, signature of candidates यहाँ पर है जो कि विंग कमांडर के साइन होंगे। प्लेस डेट वो ऑटोमेटिकली फिलअप कर देंगे, इससे ऊपर ऊपर आपको फिलअप है वो करना है। ये है फाइनली आपका ज्वाइनिंग लेटर जो कि क्या है agniveer भर्ती का पहला ज्वाइनिंग लेटर आप देख सकते हैं इस तरीके का पैटर्न में है। यहाँ पर आपका डिटेल्स दी गई है जो कि पर्सनल इंफॉर्मेशन मैंने कैंडिडेट्स की हाइड कर दी है। रजिस्ट्रेशन नंबर है, पीएसएल की डिटेल्स है, रोल नंबर है, उसके बाद में नेम है और डेट ऑफ बर्थ है। उसके बाद में लिखा हुआ है agniveer वायु साइंस सब्जेक्ट से है, call up letter for enrolment in Indian airforce main candidates. Main और स्टैंड बाई दो ही टाइप के कैंडिडेट्स होते हैं, तो मेन जो इनका है और agniveer वायु इंटेक जीरो वन दो हज़ार बाईस है, पच्चीस नवंबर 2022 और दिल्ली से डिस्पैच होता है, मैंने बता दिया था, ऑनलाइन आ जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर जो डिटेल्स है वो पढ़ लेना, उसमें कुछ भी नहीं है ज्यादा ऐसा। 27 यहाँ पर आपको डेट दी गई है कि किस डेट को आपको रिपोर्ट करना है, ये चीजें आपको जानना बहुत ही जरूरी है। तो बच्चे आपको सुबह जल्दी ही पहुंच जाना है अपने सेंटर पर, ज्वाइनिंग लेटर की फोटो लेके जानी। फास्ट से आपको भारतीय वायुसेना में ज्वाइनिंग टाइम में क्या क्या है, ट्वेल्थ, टेंथ ट्वेल्थ की जो ओरिजिनल मार्कशीट है, पासिंग सर्टिफिकेट, साथ में फोटोकॉपीज आपके पास होनी चाहिए, डोमिसाइल सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए, ओके। तीसरा है बैंक अकाउंट होना चाहिए, पासबुक, एटीएम कार्ड सब आपके पास होना चाहिए। यदि नहीं है तो ओपन करवा लेना, यदि नहीं है तो डॉक्यूमेंट्स वहां पर आपको जमा करवा के आपके जो है अकाउंट वगैरह ओपन हो जाएंगे। कोविड नाइनटीन की वैक्सीन नहीं लिए तो ले लेना, सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, कब क्या है वो इंफॉर्मेशन उसमें इनपुट कर देना। पासपोर्ट साइज फोटो मांगी गई है पेरेंट्स की टेन और या आप बीस लेकर जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है। पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए, आधार कार्ड, वोटर आईडी नहीं है तो बनवा लेना, वो भी अच्छी बात है। और ड्राइविंग लाइसेंस जो भी है आपके पास हैवी या लर्निंग तो आपके पास होना चाहिए। उसके बाद में आपके पास ये मोबाइल अलाउ नहीं है बिल्कुल भी तरीके से, ये वाला मैंने बता दिया एस ओ एफ पी वाला। उसके बाद में आपके पास करेक्टर सर्टिफिकेट है वो बनवा लेना। सरपंच की बजाय आप प्रधान, जो ग्राम प्रधान होता है यानी जो बोले एक तरीके से विकास अधिकारी है ना, उससे बनवा लेना, वीडियो से बनवा लेना। इसके बाद में एनसीसी सर्टिफिकेट है तो लेके, एनसीसी सर्टिफिकेट है तो लेकर जाना, स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है तो भी लेकर जाना, उसकी फोटोकॉपीज भी। उसके बाद में 25 पासपोर्ट साइज आपकी मांगी गई है, तो आप है थ्री मंथ से पुरानी नहीं होनी चाहिए, याद रखना। यदि ऐसा है तो आपका बिल्कुल नहीं चलेगा, प्रॉब्लम हो सकती है। एनओसी की कोई जरूरत नहीं है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। उसके बाद में आपको हाउस नंबर, विलेज, नियरेस्ट जो रेलवे स्टेशन है, पुलिस स्टेशन है, पिन कोड है, ये सारी चीजें आपको याद रखनी। खाली लिफाफे आपको लेकर जाने हैं, दो मैंने कहे हैं, एक ही मांगा गया है लेकिन दो लेकर चले जाना। ग्रीन कार्ड हो गया, उसके बाद में आपका एप्लीकेशन फॉर्म, जब आपने ऑनलाइन फॉर्म फिलअप किया था तो आप अपनी आईडी लॉग, आप अपनी आईडी लॉगिन करके वहां से निकलवा लेना, रंगीन या जो भी आप लेकर जा रहे हैं। स्टेज वन यानी एडमिट कार्ड हो गया और स्टेज टू यानी फेज टू आपका एडमिट कार्ड, यानी जब आपका जीडी एसआरटी फिजिकल हुआ था ना, उसका लेकर जाना। ग्रीन कार्ड भी आपको लेकर जाना है, medical जो है हुआ था उस टाइम का। और आपके पास कोविड नाइनटीन का सर्टिफिकेट मैंने बता दिया है। मोस्टली डॉक्यूमेंट्स आ गए हैं, तो इन डॉक्यूमेंट्स में कोई गलती आपको मत, आ, कोई भी गलती आपको नहीं करनी है। सभी फॉर्म आपको मैंने बता दिया किस तरीके से फिलअप करने हैं, तो सारे फॉर्म फिलअप करने हैं, चारों के चार फॉर्म, और इस एक, एक आपका कोविड वाला हो जाएगा, ठीक है। तो ये फॉर्म फिलअप कर लेना, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी आपको। इसके बाद में घर से क्या-क्या सामान लेकर जाना है और इसके साथ-साथ आपको जानना है कि क्या-क्या आपको पैकिंग करनी है, और डॉक्यूमेंट्स के बारे में भी मैंने बता दिया अच्छे से, फिर भी आप देख लेना, पी फाइव हो या कुछ भी इंफॉर्मेशन हो, सब कुछ इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो यूट्यूब चैनल सेक्शन में आने के बाद में प्ले लिस्ट में चले जाना, यहाँ पर प्ले लिस्ट में आपको मिल जाएगा। क्या है, प्ले लिस्ट के अंदर आपको मिल जाएगा। तो वहां पर आने के बाद में ये देखिएगा ज्वाइनिंग लेटर वाली जो है, इसमें आपको इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। ये वीडियो देख लेना, joining time documents, सभी में आपकी डिटेल सेम होनी चाहिए। डॉक्यूमेंट्स में कोई गलती है तो अभी अपडेट करवा लेना, और अपडेट करवा रखी है तो हो जाएगा, ठीक है। ये वीडियो देख लेना, जो आपको मैं यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो टच कर रहा हूं ना, इस पे, इस वाले वीडियो को आप देख लेना। उसके बाद में इसी में एक प्ले लिस्ट और है, उसके बाद में ये वीडियो है जो एक प्लेलिस्ट में है, आपका देख लेना, इसमें संपूर्ण क्या-क्या सामान है वो लेकर जाना है। तो ये आपका वीडियो है, दो साल पहले अपलोड किया था, एक साल आपका कोविड में चला गया। तो यहाँ पर जो है इस वीडियो में मैंने कंप्लीट जानकारी दी है। क्या है इस वाले वीडियो में आप देख लीजिएगा, यहाँ पर लगभग बाईस हजार के आसपास व्यूज है, टोटल आपका प्यार है। यहाँ पर जो है इंफॉर्मेशन दे रखा है इस वीडियो में मैंने कि क्या-क्या चीजें आपको घर से पैक करके लेके जानी है ताकि वहां पर ट्रेनिंग सेंटर में कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। इस बार ट्रेनिंग जो स्क्वाडन है, टेट्रा वगैरह, इस तरीके से कई नए नए नाम निकल के आ रहे हैं स्क्वाडन के, तो वो आपको कोई लेना देना नहीं है, पढ़ाई करते रहना, कोई दिक्कत नहीं होगी। वहां पर ट्रेनिंग सेंटर में अच्छे से अपना परफॉर्मेंस करना ताकि आप पच्चीस परसेंट में शामिल हो जाओगे। पढ़ाई भी करनी है, फिजिकल एक्टिविटीज भी होनी चाहिए, यानी जो आपसे करवाया जा रहा है वो आपको जरूरी है। इसके साथ सबसे पहले इंपॉर्टेंट है वो है वहां पर डिसिप्लिन। यदि आपका अनुशासन सही होगा तो सब कुछ सही होगा, तो उन चीजों का पालन करना। इस सेशन में इतना ही कहना चाहूंगा। जो भी कैंडिडेट्स ज्वाइनिंग के लिए जा रहे हैं अपने ट्रेनिंग सेंटर पर, तो उनको मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। joining time में medical की बात आती है तो medical भी बिल्कुल सिंपल होता है, इतना हार्ड medical बिल्कुल नहीं होता। आउट जो पार्ट है वो चेक किए जाते हैं, प्राइवेट पार्ट भी आपके चेक किए जाएंगे, तो घबराना बिल्कुल नहीं है क्योंकि आप पहले medical दे चुके हैं। हमने भी तीन से चार बार medical दिया था, तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। जब आप एक बार medical दे देते हैं उसके बाद में टेंशन नहीं रहती है। स्टार्टिंग में थोड़ी जो है डर या उसकी तरीके की जो संभावना रहती है आपको कि कैसे क्या होता है, तो उसका वो डर नहीं रहेगा और आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से रहना है। जो भी जांचें हो वो वहां पर बिल्कुल सही तरीके से आपको करवा लेनी, कोई दिक्कत परेशानी नहीं आएगी। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो, आपकी यात्रा मंगलमय हो।